बहुत समय पहले की बात है। एक गाँव था और उसके चारों तरफ़ घने जंगल थे। उस गाँव के लोग भगवान में बहुत आस्था रखते थे, इसलिए गाँव में छोटे बड़े कई मंदिर थे। एक दिन गाँव के मुखिया ने सोचा कि उन्हें एक बड़ा भव्य मंदिर बनाना चाहिए।
हम्म, मुझे अभी अभी एक विचार आया है। मैं चाहता हूँ कि हम जंगल के बीचों बीच एक भव्य मंदिर का निर्माण करें, ताकि आने वाली पीढ़ी जान सके कि हमारे गाँव के लोग कितने धार्मिक थे।
अरे वाह मुखिया जी, आपने तो ये बहुत अच्छी बात कही है। हमारे गाँव में मंदिर तो कई हैं, लेकिन कोई बड़ा भव्य मंदिर नहीं है जिससे हमारे गाँव की पहचान हो सके।
और ये बड़ा ही शुभ कार्य है। इस कार्य को करने के लिए हमें जरा भी देर नहीं करनी चाहिए।
तो ठीक है, हम अगले महीने जंगल के बीचों बीच पेड़ों की कटाई कर वहाँ पर एक भव्य मंदिर की नींव डालेंगे।
अगले महीने गाँव के बहुत से कारीगर जंगल में जाते हैं और वहाँ पर जंगल को बीच में से साफ़ कर मंदिर का कार्य शुरू कर देते हैं। सारे गाँव के कारीगर सुबह और शाम उस मंदिर के निर्माण में लगे हुए थे। केवल दोपहर के समय वो खाना खाने के लिए गाँव आ जाते थे और उस समय जंगल में कोई भी नहीं होता था। ऐसे ही एक दिन काम हो रहा था। उस समय मंदिर में लकड़ी का निर्माण चल रहा था। कारीगर लकड़ियों के बीच में बड़ी बड़ी कील लगाकर खाना खाने के लिए गाँव की तरफ़ चले गए, ताकि जब वो वापस आकर लकड़ी का काम करें तो उन्हें लकड़ी के अंदर आरी घुसाने में आसानी हो।
ये तो मुखिया जी ने भाई बहुत अच्छा काम किया कि जंगल के बीचों बीच मंदिर का निर्माण करवाने की सोची। गाँव में जब मंदिर का निर्माण होता है तो सब तरफ़ सामान फैल जाता है। कई महीने गाँव वाले परेशान रहते हैं।
अरे भाई, बस कुछ दिन और ये सारा काम खत्म हो जाएगा और हम दुनिया को एक भव्य मंदिर देंगे।
जंगल एकदम शांत पड़ा था कि तभी वहाँ पर बंदरों की एक टोली आ जाती है। वो जंगल में इधर उधर भटकते हुए उस निर्माणाधीन मंदिर में पहुँच जाते हैं और वहाँ फैले हुए सामान को उत्सुकता से देखने लगते हैं कि तभी बंदरों का सरदार बोलता है।
हम्म, लगता है यहाँ पर मनुष्य द्वारा काम किया जा रहा है। तुम लोग सब ध्यान से इधर उधर जाना, कहीं ऐसा ना हो कि कोई मनुष्य तुम्हें पकड़ ले। अरे तुम लोग इतना डर क्यों रहे हो? अरे सभी के माता पिता ऐसे ही बोलते हैं अपने बच्चों से, समझे? पर बच्चों का काम है खेलना कूदना। तो वहाँ पर सारी लकड़ियाँ कितने तरीके से रखी हुई हैं। चलो क्यों ना उनके ऊपर इधर से उधर कूद कर एक दूसरे को पकड़े।
<laughs> ये ठीक रहेगा। वैसे भी हमें तो नींद नहीं आ रही है। इससे तो अच्छा होगा कि हम थोड़ी देर खेल लेते हैं।
नहीं नहीं नहीं, मैं तो खेलने नहीं जाऊँगी। मेरी माँ ने मुझे खास कहा है कि लकड़ियों की तरफ़ मत जाना। अगर वो एक भी गिर गई तो सारी गिर जाएँगी हाँ।
हाँ तुम्हें जाने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। मुझे पता है तुम कितनी डरपोक हो। हम्म।
ये सुनकर उसकी बंदरिया दोस्त नाराज़ हो जाती है और सभी बंदर वहाँ से हँसते हुए उन लकड़ियों के फट्टों की तरफ़ चल देते हैं। कालू और उसके दोस्त वहाँ पर खूब उधम मचाने लगे। वो सब हैरानी से वहाँ पर रखी हुई चीज़ों को देख रहे थे। तभी उन्हें वहाँ पर लकड़ियों के बड़े बड़े लट्ठे दिखाई देते हैं, जिनके बीच में बड़ी बड़ी कीलें घुसी हुई थी।
देखो देखो आलू देखो इधर देखो। मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा कि आखिर ये अकेले इस लकड़ी के बीच में क्या कर रही है, हैं? अरे हाँ ये कील यहाँ पर क्या कर रही है? आ, लगता है अपने आप यहाँ पर घुस गई है। हाँ हाँ क्यों नहीं सरदार, थोड़ी देर में यहाँ सुस्ता मिलेंगे। बस बच्चों को समझाना होगा।
उस पूरे झुंड में एक बंदर था, कालू। कालू बहुत ही शरारती था। वो किसी की बात नहीं सुनता था और हर समय अपनी मनमानी करता था। जैसे ही वो वहाँ पर लकड़ियों को देखता है, धमा चौकड़ी मचाना शुरू कर देता है। देखो कालू बेटा, यहाँ बिल्कुल भी शरारत करने की ज़रूरत नहीं है। तुम देख रहे हो ना, सब तरफ़ सामान फैला पड़ा है। लगता है यहाँ पर काम चल रहा है और अभी मजदूर यहाँ पर नहीं है। कहीं ऐसा ना हो कि तुम शरारत करो और कोई भारी चीज़ तुम पर आ गिरे।
माँ, तुम मेरी चिंता बिल्कुल भी मत करो। मैं जो कुछ भी करूँगा बहुत संभाल कर करूँगा। तुम यहाँ पर आराम से बैठो और इधर उधर घूमने की ज़रूरत नहीं है। सरदार ने बड़े कड़े शब्दों में कहा है कि सब लोग यहाँ पर आराम करने के बाद आगे चलेंगे।
लेकिन कालू किसी की नहीं सुनता। वो थोड़ी देर में आने की कहकर इधर उधर घूमने लगता है तथा अपने जैसे कुछ और दोस्तों को भी बुला लेता है। कालू कील को हिलाकर देखता है, लेकिन वो कील टस से मस नहीं होती।
<laughs> ये तुम क्या कर रहे हो कालू? तुमसे तो ये कील हिल भी नहीं रही है। रहने दो, चलो हम लोग दूसरी जगह खेलते हैं।
छोटे बंदरों को वहाँ पर खेलता कूदता और शैतानियाँ करता देख सरदार को गुस्सा आता है और वो वहाँ जाकर उन लोगों को डांट लगाता है।
ए, तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? और कालू, मैं जानता हूँ तुम इन सबको यहाँ पर लेकर आए होगे। अभी के अभी इस जगह को खाली करो और जाकर अपने माता पिता के साथ आराम करो।
हाँ हाँ हाँ।
कालू हम सबको यहाँ लेकर आया है। कह रहा था कि हम सब यहाँ पर खेलते हैं।
सरदार, मुझे नींद नहीं आ रही, इसलिए मैंने इन सबको भी अपने साथ बुला लिया था। हम आपसे वादा करते हैं सरदार, हम कोई शैतानी नहीं करेंगे, बस आप आराम से यहाँ पर बैठकर खेलेंगे।
हम्म, तुम तो ऐसे बोल रहे हो जैसे मैं तुम्हें जानता नहीं हूँ। अरे तुम कितने शैतान हो। अपने साथ साथ तुमने इन बच्चों को भी बिगाड़ दिया है। कुछ नहीं खेलना कूदना। चलो तुम सब अपने माता पिता के पास जाकर आराम करो। चलो भगो यहाँ से।
सरदार के ऐसा बोलते ही सभी बंदर के बच्चे वहाँ से अपने अपने माता पिता के पास चले जाते हैं। लेकिन कालू के दिमाग में वो कील घूम रही थी। वो बार बार सोच रहा था कि वो कील आखिर वहाँ क्या कर रही है और वो कितनी बड़ी होगी कि दोनों पार्टों के बीच में घुसी हुई है। तभी वो चुपके से वहाँ जाने लगता है। क्या हो रहा है कालू? कहाँ जा रहे हो चुपके चुपके?
माँ, बहुत प्यास लगी है, वहाँ बाहर मटकी में पानी है, अभी आता हूँ पानी पीकर।
ठीक है, जल्दी आना और हाँ, इधर उधर मत निकल जाना, वरना सरदार फिर गुस्सा करेगा।
ठीक है ठीक है माँ, ठीक है, मैं बस पानी पीकर अभी आता हूँ।
कालू वहाँ से चला जाता है। थोड़ी देर में थकावट से कालू की माँ सो जाती है और कालू वहाँ से उस लकड़ी के पास पहुँच जाता है जहाँ वो कील घुसी हुई थी।
हम्म, ये कील इसके अंदर घुसी कैसे? क्या ये कील छोटी है या फिर ये कील बड़ी है?
कालू ने उस कील को निकालने के लिए अपना हाथ उसके ऊपर रखा और उसे खींचने लगा, लेकिन वो कील अपनी जगह से टस से मस नहीं हुई। ये देखकर कालू को और उत्सुकता हुई और वो और जोर जोर से उस कील को हिलाने लगा। कालू को ऐसा करते करते काफी समय हो गया, लेकिन वो कील को हिला नहीं पाया। तभी उसने देखा कि सरदार वहाँ आया और उसने कालू से कहा,
मैंने तुम्हें मना किया था यहाँ आने के लिए, हैं? तुम यहाँ क्या कर रहे हो? देखो, जिस काम की तुम्हें जानकारी नहीं है, वहाँ तुम्हें हाथ नहीं लगाना चाहिए।
सरदार जी, इसमें जानकारी की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं तो बस इस कील को इस लकड़ी के पाटों से निकाल रहा हूँ बस।
कालू, देखो तुम अभी यहाँ से हट जाओ। हम्म? अरे भाई, तुम गलत जगह पर दिमाग लगा रहे हो। तुम्हें इससे नुकसान भी हो सकता है।
लेकिन कालू को ऐसा करते हुए बहुत मज़ा आ रहा था। वो सरदार की बात पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता और उन लकड़ी के दो पार्टों के बीच में फंसी हुई कील को खींचने लगता है। इसी बीच उसकी पूंछ भी उन पार्टों के बीच में आ जाती है, जिसका उसे आभास भी नहीं होता। अलबत्ता वो कील जरा सी हिल जाती है, जिसे देखकर कालू बहुत खुश होता है।
अरे वाह वाह, अरे मैंने कर दिखाया, मैंने इस कील को हिला दिया। <laughs> अब मैं इसे इस लकड़ी के बीच में से भी निकाल लूँगा।
और कालू कभी इधर घूमकर, कभी उधर घूमकर उस कील को निकालने में लग जाता है और उसकी पूंछ पाटों के बीच में आ जाती है। तभी कालू पूरा ज़ोर लगाता है और कील बाहर आ जाती है। लेकिन कील बाहर आते ही कालू की पूंछ लकड़ी के पाटों के बीच में फंस जाती है, जिससे उसे बहुत तेज दर्द होता है और वो छटपटाने लगता है। उसके रोने और चिल्लाने की आवाज़ सुनकर कालू के माता पिता और सरदार बाकी सब बंदर भी वहाँ आ जाते हैं। लहूलुहान कालू को देखकर सभी घबरा जाते हैं। हाय मेरा बच्चा, देखो तो कितना खून बह गया है। मेरी मदद करो इन लकड़ी के पाटों को हटाने में।
अरे, मैंने मना किया था इसको, हैं? लेकिन इसने मेरी बात नहीं सुनी। अब आओ सब मिलकर निकालते हैं इसको।
सारे के सारे बंदर कालू को निकालने में लग जाते हैं। कालू वहाँ से निकलने की कोशिश करता, उसकी पूंछ और घायल हो जाती कि तभी सभी बंदरों का ध्यान उस तरफ़ जाता है, जहाँ से मजदूर वापस अपने काम पर लौट रहे थे। ये देखकर सरदार सब बंदरों को वहाँ से चलने के लिए कहता है।
अरे लेकिन सरदार, मेरा बेटा यहाँ फंसा हुआ है। हम लोग ऐसे कैसे जा सकते हैं? मैं जानता हूँ बड़े ही दुख की घड़ी है, लेकिन हमें यहाँ से जाना होगा। वैसे भी बच्चों ने यहाँ पर इंसानों का सामान उलट पुलट कर रखा है, और ये भी तो हो सकता है कि वो हम पर आक्रमण कर दें। हम एक बंदर की वजह से सब बंदरों की जान को खतरे में नहीं डाल सकते।
बाकी के सभी बंदर भी सरदार की हाँ में हाँ मिलाने लगते हैं। कालू के माता पिता के पास भी वहाँ से जाने के अलावा और कोई चारा नहीं था। सभी लोग वहाँ से चल देते हैं और कालू वहीं उन पाटों में फंसा रह जाता है। उसकी पूंछ से बहुत अधिक मात्रा में खून बह जाने के कारण थोड़ी देर बाद ही कालू मर जाता है। जब वहाँ पर गाँव के सभी मजदूर आते हैं और एक बंदर को उस पेड़ के पाटों के बीच में फंसा हुआ देखते हैं तो वो समझ जाते हैं कि बंदर ने वहाँ से कील निकाल दी, जिस कारण उसकी पूंछ उसके अंदर आ गई।